शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें मैंने सोचा फूश लो शदभ पाफ करतों मचे मजए एक बहुत मेरी बात सुन लो व खुब गल्दी मैं मांनता हूँ कि मेरी यह लेकिन मैं इस सब कुछ नहीं करना चाहता था जो कुछ भी वा वो जाने अंजाने में हो फिर में बताना चाहता था पर पर मैं टर गया जिम तो समसित्योना तरे इंटेंशन क्या बताना चाहता वरुन बोल, ऐसा क्या है जो शद्दा समझ ससी और मैं नहीं और इसे भी इतनी राथ को तू यहां क्या कर रहा है? वो जो गुंडा है ना वो भाग राथ मैंने मैंने उसे पकड़ने की कोशिश किये लेकिन वो भाग गिर फ़र फे सब लोग परेशान थे न? तो मैंने शद्दा का पीछा किया और पीछा करते करते यहां पहुचके और अच्छा हुआ की पहुचके परना पदाने क्या नर्द हो शद्द भगवान का शुक्र है कि तुम दोरो साही सलामत हूँ शद्दा तुम फिकर मत करो वो गुंडा आज भाग गया है लेकिन ज्यादा देर तक नहीं भाग पाएगा मैं भी चैन से नहीं बैठोंगे जब तक उससे पपड़ना लोगा आइधिंक अब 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 हमें घर चलना शेए बहुत देर होगी और घर पे सब लोग परिशान होंगे न अब शदब तुम आगे चलो मैं तुम्हारे पीछेएंगा लीजिए, आगा इदूनू अब है यह क्या हो गया तुझे तुझे यह चूट कैसे लग गई और तुम लोगों ने अपना हाल क्या बना लिया है कहां थे तुम लोग अरे मम्मी दो सेगंड नहीं लगाते हो टेंचें पकडने में वो सबके लिए गिफ लेने गया थो पाइख रिप होगी तो जराती चोट लगी है मैं ठीक हूँ चलो पूजा करने चलते हैं अब इतने सालों में पहली बार दोनों परिवार मिलके लक्ष्मी माता की पूजा कर रहे हैं भूरत की कोई जरूत नहीं है हूँ आप पूजा करते हैं आप शुरू करते हैं अरे तू पाली देना आप दे की जी भाबी अ अ जय लक्ष्मी माता मया जय लक्ष्मी माता तुम को निस दिन सेवत तुम को निस दिन सेवत हर विष्नु भी थाता ओ जय लक्ष्मी माता शुर्थ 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 मैं तुमारे जामने हाथ चोड़ता हूँ इस मेरी गलती के बारे में यहां पर किसी को भी हमत बताना मैं आज जोड़ता हूं तुमारे आखे जिससे आप खलती कह रहे हैं न वो एक गुना है और उस गुना को छुपाकर मैं एक और गुना नहीं करना चाहती हूँ तुजा खतम होने दीजे मैं सब को सच-सच बता दूगे उस रात का अंत आज ही होगा मैं साही टाइम आने पे ना सब कुछ सुल जातूँगा सब तीक हो जाएगा रुक्ये मुझे आप सब को इक बार बतानी है हाँ बेटा क्या बात करनी है बता हूँ वो रात जब हम सब की किसमत की लकीरे पलट गई उस रात का सच बताना है मुझे आप सब को श्रदा प्लीज किसी को कुछ पत बोलो प्लीज श्रदा तुम्हें जो बोलना बेजी जग बोलो वो रात जब अचानक आपकी और मेरी किसमत एक साथ बान दी गई उस रात जो कुछ भी मेरे साथ हुआ उसके जबेदार वरुन जी है श्रदा यह अब क्या कह रही है उस रात जो कुछ भी हुआ हम सब ने देखा और वरुन ऐसा क्यों करेंगे क्योंकि वरुन जी को कीर्थी पसंद थी और वो उस ही से शादी करना चाहते थे श्रदाबी जी श्रदाबी जी आप इस लतीजे पर कैसे पहुची यह हमेरी पता लेकिन और नहीं तो क्या और तुम क्या नएकी तिवी पंतर रही हो और इल्जाम लगारी हो हमारे वरुन पर विना सबूत के वो भी क्योंकि वुआ जी मैंने खुद अपनी आखों से वरुन जी को उस गुड़ने को पैसे देते में देखा है जिसने उस राद मेरे साथ तुम गुंडो के पास कप गई थी जो ऐसे मू फाड़ के बोल रही हो आरती से पहले जब मैं और अबहे उस गुड़ने को ढूड़ने निकले थे तो वो वरुन जी ही थे जिनोंने हमें वहां उस अड़े पर बंद कर दिया था ताकि वो उस गुड़ने को वहां से भागने का मौका दे सके वारुन वारुन आप कुछ बोल क्यों नहीं रहें जो शर्दा कह रही है किया वो सैच है जब इंसान खालत होता है ना तब उसकी बोलती ऐसे बंद जाती है लोराँजी आपने कैसे और क्यों कि आपने हमारे जिंदगी के साथ खिलवार किसने हग दिया आपको हमारे संदगी पर बात करने का आज तक आप पे ना हमें गर्व था लेकिन आज आज आप ही कि वज़े से हमारा सर शर्म से चुगिया है रुके दाब जी इसे सजाद देने का हक सिर्फ मेरा है कि इसकी इस गिरी वहरकत से जिनगी मेरी मरबाद हुए मेरे बाई तेंग मेरी बात सुन जो मुझे सुनना था वो मैं सुन चुका हूं वो जो तुझे करना था वो तू कर चुका है अब तेख मेरे क्या करता हूं मेरे भाई मेरी बात सुन तेख में मानता हूं कि मेरी गल्ती लेकि मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि इतना बुरा हो जाएगा एपिश मुझे माफ कर दे मेरे भाई माफ कर दे वरन तू माफी के लाय के नहीं बचा है अब यह क्या कर दे अबए अबए तनू रोको अबए गो अबेर नहीं, प्रीज़ प्रीज प्रॉब पर्पेर भीधिए। प्लीज यह जट कीजे। मैंने कहा रहादा मेरे रास्टा जटो। इसकी वटर से हमारी जिन्दगी पर बाद हुई है। जब तक में इसको रसानी रहेता मुझे जयननी आएगा। यिए सब बखिए एप बखिए भान! आवार! कुछ पर नगें ना को कि अगेंगें जा प्रेंगा कि अगेंगें तुम परिशान लग रही हूं तुम तुम परिशान लग रही हूं, जब ठीक तो है ना? मैं अवी आतीम. मुशं, बाप कर दो, संदू. मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर माफि मांगता हूँ पिश्वास करो मेरा इरादा गलत नहीं थो मुझे मुझे एसास नहीं था कि कि मेरी वज़ा से किसी को उतरी तकली पहुच सकती अंजाने में अंजाने में उसे बहुत बड़ी गलती हो गई अंजाने में ये सब को जो आपने किया है उसकी सफाई में आप उसके ये कह रहें क्या आप से ये गलती अंजाने में हो गई आपकी एक गलती की वज़े से किसनों की सिंदगी बरबाद हो गई वरुन जी तुठीक अब तुम मुझे वता कि मैं कैसे अपनी गल्दी का पश्यताब करूग तुम जो बोलोगी ना वो करूगा सुद्ध पश्यताब क्या कर लेंगा पश्यताब करके हाँ आपके पश्यताब करने से क्या मेरी सिंदगी जो पहले जैसी थी वो वैसी हो जाएगी वक्त का काटा अगर एक बर आगे बर जाता है ना तो उसे दुबारा पीछे नहीं किया जा सकता शद्धाप मैं बस तुम से विंती कर सकता प्लीज यह सच अपने तकी रखना अगर इस घर के लोगों को इस सच के बारे में पदा चल गया ना तो यह परिवार विखर जाएगा सब कुछ गदम हो जाएगा शद्धाप सब कुछ गदम हो जाएगा किस सच को छुपाने की विंती करा शदा से तुम्दोन क्या चुपार मुट्से सुम्दोन क्या चुपार मुट्से जो तो बंदम है सब कर दो जाएग जो जो गुंदा एंड़ अच्छी तो शद्धा की वज़े से भाग गया था कि शदा तुमने रखियों गुंडे को अपने परिवार की जंता था कि अगर उसे जेल हो गई तो उनका ध्यान कॉन रखेगा तो शद्धा को उन पर तरह सागे इसलिए इसलिए उसने उसे माफ कर दिया और जाने दिया सच मुश्रद्धा तुमारा दिल वाकई बहुत बड़ा है अरे यार हाथ में आई हुए गुन्डे को तुमने छोड़ दिया लेकिन कोई बात नहीं है तुमारे मन में दयाब आवने जाग गई थी पर मैं उसे नहीं छोडने माला चब तक मैं उसे सजा नहीं देता है नहीं चैन से नहीं बैटो हुआ तेर से जूटी आपने एक जूट को चुपाने के लिए और कितने जूट बोलेंगे आप जानते है वरुण जी सच की खासियत क्या होती है कि वो किसी भी रूप में सब के सामने आ ही जाता है आपको क्या लगता है ये बात आज मुझे तक पहुची है घरवालों को ये सच्चा ही नहीं पता चलेगी एक नहीं दिन सब के सामने ये सच आही जाएगा तिर चाहे वो स्लच तहीं आप ही के मुझे ना निकल जाए श्रदा लेकिन तुम तो ये सच किसी को नहीं बताऊगी ना मैं चाहकर भी ये बात किसी को नहीं बता सकती वरना मेरा पूरा परिवार दिखर जाएगा करी श्रदा ने ये बात किसी को बता दी तो मैं बस पांच मुनित मैं आपकी ते गर्मा गरम नाष्टे लेकर आई और चाय भी साथ में तुमारे आद से बना एक निवारा नी कहूंगा मैं श्रदा तुमने मुझे इतनी बड़ी बात क्यू चुपाई पूपर तो मेरे बहुत अच्छा बनती हो और पीट बीचे ये सब किया तुम्हें क्या लगाता मुझे पता नहीं चलेगा अरे मुझे लगाता शायद हमारे बीच अच्छी दोस्ती हो सकती है लेकिन तुमने तो मेरे पीट बीचे ही गंजन मार दिया किस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग